और भाई लोग क्या हाल चाल, कैसे हैं सारे के सारे? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। सो गाइज, जैसे कि मैंने बताया था कि मैंने एक शॉप खोली थी, तो यहाँ पे आसपास बहुत सारे रेडी वाले हैं जो कि बहुत ही टेस्टी टेस्टी सा आपको खाना देते हैं। सो ऑलमोस्ट वन वीक से मैं दो तीन अलग अलग बंदे ट्राई कर रहा था एंड uh, एक भाई हैं आगे ही हमारी शॉप के, और वहाँ पे वो देते हैं हमें सिर्फ और सिर्फ तीस रुपये में पूरी की पूरी थाली, जिसमें हमें मिलता है aloo naan, जिसमें हमें मिलती है मटर पनीर की सब्जी, और हमें मिलती है या तो राजमा दे देता है या दाल दे देता है या छोले दे देता है। सो, इन तीनों में से मिलती है एक चीज़, और हमें मिलता है बहुत सारा प्याज। सो I thought कि यार आप लोगों को भी बताया जाए, सिर्फ तीस रुपए के अंदर इतना सब कुछ मिल रहा है आपको, and the best part is कि खाना बहुत ज़्यादा टेस्टी है। सो uh, चलते हैं वहाँ पे, ऑर्डर देते हैं एंड पैक uh, करा के फिर यहीं पे ही शॉप पे बैठ के आपको सारा का सारा दिखाऊंगा, क्योंकि यार वहाँ पे ना फिर सारे के सारे रेडी के ऊपर खड़े होते हैं ना खाने के लिए, तो वहाँ अगर शूट करूंगा तो सारे पता नहीं क्या सोचेंगे, पागल हो गया। तो वो वाली चीज़ थोड़ी सी अजीब हो जाती है, क्योंकि लोगों के ना दिमाग में ये आता है कि यार कैमरा लेके पता नहीं क्या कैमरा लेके शुरू हुआ और वो बोलने पे लगा हूँ। तो चलते हैं वहाँ पे और दिखाता हूँ आपको कहाँ पे मिलता है खाना, पैक कराएंगे और फिर आके आपको पूरा का पूरा खाना दिखाता हूँ। सो, कहाँ पे है पहले आपको वो समझा दूँ, तो उधर वाला कैमरा जो है उसको चालू करते हैं। So guys, this is my shop Maharani tiles and bath fitting, और जो ये वाला रास्ता है सामने से आ रहा है, ये आ रहा है आपका बाली नगर की तरफ से। इसके थोड़ा सा आगे ही आपको रमेश नगर का जो मेट्रो स्टेशन है वो आ जाता है। सो, रमेश नगर के मेट्रो स्टेशन से पहले जो रेड लाइट है, आप उस रेड लाइट से अंदर राइट की तरफ मुड़ेंगे एंड वो जो सामने पेड़ है, पेड़ के नीचे खड़े हैं भैया। सो, वहाँ चलते हैं और वहाँ चल के बात करते हैं। सो गाइस, जैसे मैंने आपको दिखाया, this is the place जहाँ पे है राजू के स्पेशल, और छोले भटूरे आपको यहाँ पे मिल जाएंगे बीस रुपये के अंदर। पनीर नान वाली थाली लेते हैं तो पचास रुपये के अंदर मिल जाएगी। चावल ले लेते हैं आप दाल के साथ, राजमा के साथ या किसी और सब्जी के साथ तो हाफ पंद्रह रुपये, फुल बीस रुपये। aloo naan वाली थाली थर्टी रुपीज़, गोभी नान वाली थर्टी फाइव, और अगर आप रायता लेते हैं ग्लास में तो आपको मिलता है सिर्फ और सिर्फ दस रुपये में। सो अगर मैं आपको वहाँ से रास्ता भी दिखाऊँ तो साथ में एक तो ये गन्ने वाले भैया बैठे रहते हैं, ये गन्ने का जूस देते हैं और ये शाम तक ही यहीं होते हैं। जैसे मैंने आपको बताया, आप वहाँ से आएंगे अंदर और सामने आपको यहाँ पे बिट्टू स्वीट कॉर्नर दिख जाएगा, या जो मोटी वाली रोड जा रही है उसी के टाइम के साथ पे यहाँ पे भैया यहाँ पे दिख जाते हैं। और ऑलमोस्ट भैया यहाँ पे जो मिलेंगे आपको तीन से चार बजे तक ही मिलेंगे, ठीक है। तो मैंने जो ऑर्डर दिया है भैया को वो मैंने दिया है aloo naan का। भैया मेरे को ना एक aloo naan कर दो और वही मटर पनीर के साथ, और साथ में छोले कर दो, ठीक है। तो आप यहाँ पे कितने बजे तक मिल जाते हो? चार बजे तक। और कितने बजे से शुरू हो जाता?
साढ़े छः सुबह के। सो गाइस सुबह साढ़े छः बजे से लेके भैया यहाँ पे चार बजे तक मिलते हैं। और अगर आप सुबह यहाँ पे छोले भटूरे वगैरह खाने आते हैं तो हमें सुबह छः बजे के करीब क्या क्या मिल जाए, मतलब अगर कोई सुबह सुबह नाश्ते के लिए आता है तो हमें क्या क्या मिलता है?
चावल।
चावल, चावल और छोले भटूरे। और खाना कितने बजे के बाद शुरू होता है? नौ बजे के बाद। सो गाइस सुबह सुबह अगर आप नौ बजे से पहले पहले आते हैं तो आपको यहाँ पे चावल और छोले भटूरे मिल जाएंगे। और अगर आप नौ बजे के बाद आते हैं तो आपको ये जो थाली वाली है वो वाला सिस्टम भी सारा का सारा यहाँ पे भैया के पास मिल जाएगा। सो अगर मैं थोड़ा सा आपको हिंट अप दूँ तो ये है छोले बन रहे हैं और ये है मटर पनीर और यहाँ पे है दाल। मैंने भैया को बोला है मटर पनीर, छोले और मेरे को aloo naan कर देंगे। एंड इस तरीके से बन रहे हैं आपके छोले भटूरे। सो पैक कराते हैं और पैक करा के चलते हैं अपनी शॉप के ऊपर और फिर आपको दिखाता हूँ कि क्या क्या मिलता है हमें थाली में। एक थाली है, क्वांटिटी काफ़ी है, दो जने आराम से खा सकते हैं। अगर आप इसके अंदर चाहें तो जैसे नान इसके अंदर आपको दो ही मिलते हैं, तो दो नान की जगह अगर आप और ऐड ऑन कराना चाहें तो आप ऐड ऑन करा के एक नान और फालतू भी ले सकते हैं, या दो नान फालतू लेना चाहे तो दो नान भी फालतू ले सकते हैं। दस रुपये का आपको वो नान देते हैं। तो ये सारी की सारी कॉस्टिंग रहती है। तो एक बारी भैया डाल लें, फिर आपसे दोबारा बात करते हैं। तो गाइस हमारी जो फाइनली थाली है वो पूरी तैयार हो गई है। जैसे मैंने आपको बताया हमने लिया था मटर पनीर और हमने लिया था छोले। हमें मिलता है वहाँ पे सलाद, साथ में हरी मिर्च भी मिलती है, साथ में आपको मिलता है अचार भी, ठीक है। तो सारी चीज़ें मिल रही हैं आपको। और मैंने सिर्फ जो ऑर्डर करा वो ऑर्डर करा आपका aloo naan का, तो मैंने दो ही लिए हैं क्योंकि मैं और भैया अकेले खाने वाले हैं और एक एक से ज़्यादा हम नहीं खा पाते। सो इस तरीके से पूरी की पूरी जो तीस रुपये की थाली है वो दिखती है। सो खाते हैं और खा के देखते हैं कि यार टेस्ट कैसा आ रहा है। तो गाइस सारा कुछ तो आपने देख लिया, अब इसको खा के देखते हैं कैसा है। मैं तो रोज़ ही खाता हूँ। आ, मुझे जो इसके अंदर सबसे बेस्ट पार्ट लगता है, अगर आप यहाँ पे इस रोटी के अंदर देखेंगे तो इसकी फिलिंग बहुत ही अच्छी है, बहुत पूरी तरीके से भरा हुआ है। कहीं से कहीं पे भी पूरा नान को भी अगर आप तोड़ेंगे तो आपको कहीं से भी खाली नहीं दिखेगा। यूजुअली क्या होता है, महंगे से महंगे रेस्टोरेंट में जाते हैं आप, इतना बड़ा डोसा मंगवाते हैं और उसके अंदर वो इतना सा बीच में मसाला डाल के दे देते हैं, होता वो प्लेन ही है। फिर वो कहते हैं यार आपने मसाले वाला डोसा लिया तो इतना होता है। पर जब आप ऐसी जगह से खाते हैं ना तो आपको इसके अंदर सब कुछ परफेक्ट मिलता है, कहीं पे इन्होंने किसी भी चीज़ की कंजूसी नहीं करी होती। सो, मुझे जो इनका सबसे ज़्यादा पसंद आता है वो आता है इनका मटर पनीर। और अगर आप इसकी मटर पनीर की ग्रेवी देखेंगे ना तो बहुत ही थिक ग्रेवी के साथ देते हैं और बहुत ही टेस्टी होता है।
तो जब भी आप ये खाएंगे तो मटर पनीर ज़रूर लीजिएगा, मेरे हिसाब से तो आपको मज़ा आने वाला है। सो गाइज ख़त्म करते हैं खाना, फिर आपसे मिलते हैं और फिर बात करते हैं। सो गाइस फाइनली हमारा जो खाना है वो हो गया है और देखा आपने, आपके सामने ही मैंने सारा का सारा खाना भी खाया और खाना खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट था, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी था। एंड गाइस यूजुअली क्या होता है, अब क्या अब लोग कहेंगे कि यार यहाँ से खाना कौन खाएगा, तो दिक्कत सबसे बड़ी यही आ जाती है ईगो की। प्रॉब्लम क्या होती है, हमारे सबके पास पैसा तो बहुत है, हम लोग बड़ी से बड़ी जगह जाएंगे, खाना खाने की कोशिश करेंगे, वहाँ जाएंगे, हमें ये नहीं पता कि वो एक्चुअल में रेस्टोरेंट वाला खाना आपको फ्रेश दे भी रहा है या नहीं। ठीक है, ये बहुत ज़रूरी वाली बात मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ, क्योंकि यूजुअली क्या होता है, जो रेस्टोरेंट है, चाहे बड़े से बड़े होटल भी होते हैं, तो वहाँ पे आपको कई बार वो एक एक दो दो दिन पुराना खाना भी बासी दे देते हैं, जो कि फ्रिज में रख देते हैं। अब रात को अब मेरी अगर सौ बंदे का खाना बचा हुआ है तो मैं उसको फेंकूंगा तो नहीं ना, तो मैं उसको फ्रीज में फ्रिज में रख दूंगा एंड then मैं उसको दोबारा अगले दिन हीटअप करके दोबारा तड़का वड़का मार के दोबारा कस्टमर को भेज दूंगा। बट जो इन लोगों का खाना होता है ना यार, इन लोगों के खाने में क्या होता है कि आपका जितना उन, उसको पता है कि मेरा खाना बनना है उतना ही बने बनाएगा वो वो ज़्यादा खाना नहीं बनाते कभी भी, ताकि वेस्टेज ना हो। ठीक है, तो चार बजे तक उसको पता है कि मेरा खाना सारा का सारा फिनिश हो जाएगा, तो वो उतना ही खाना बनाता है और डेली का खाना पूरा का पूरा मिलता है आपको फ्रेश, चाहे वो आटा हो, चाहे वो सब्जियां हो, चाहे कुछ भी हो, सब कुछ आपको मिलता है फ्रेश। तो ये चीज़ अब हमारे पास पैसा होने की वजह से हम ये करते हैं, हम क्या करते हैं, हम ऐसी जगहों को मिस आउट कर देते हैं, हम ऐसी जगह को भूल जाते हैं, हम ऐसी जगह पे खाना जाके टेस्ट नहीं करते और हमें पता ही नहीं चल पाता कि यार ऐसी जगहों पे भी अच्छे से अच्छा खाना मिलता है। तो ये बहुत ज़रूरी चीज़ है और इसी वजह से मेरे को ये चीज़ लगी कि यार आप लोगों के साथ शेयर करूं, क्योंकि मैं तो चार पाँच दिन से खाना इनका खा रहा था, मुझे बहुत टेस्टी लग रहा था। तो यार I thought आप लोगों में से बहुत लोग ऐसे भी होंगे जो यहाँ आसपास रहते होंगे और वो वो भी कुछ नया ट्राई करना चाहेंगे। एंड सिर्फ थर्टी रुपीज़ के अंदर अगर आपको भरपूर पेट भर के खाना मिल रहा है, वो भी फ्रेश, तो मेरे हिसाब से तो यार कोई माड़ी चीज़ नहीं है। सो प्लीज़ इस चीज़ को ध्यान में रखें। और uh, आप इस इनिशिएटिव के बारे में क्या सोचते हैं? जैसे मैंने एक दो दिन पहले जीन्स की वीडियो दी, बहुत सस्ती जीन्स थी, तो इन लोगों को मैं प्रमोट करने का सोच रहा हूँ रादर देन कम प्रमोट करूँ शॉप वालों को, क्योंकि यार शॉप वाले पहले ही अपनी दुकान पे पहले ही काम कर रहे हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, और यूट्यूबर्स उनकी वीडियो बना बना के उन लोगों को और ज़्यादा प्रमोट कर देते हैं, ये लोग वहीं के वहीं रह जाते हैं। पर जो एक लेबर क्लास बंदा है जिसके अंदर ईगो नहीं है, एक मिडिल क्लास बंदा है जिसके अंदर ईगो नहीं है, वो ऐसी जगह जाता है, खाना खाता है और उसको बहुत अच्छा लगता है। तो यार मैं ये चीज़ आप लोगों को बताना चाहता था। तो गाइज़ कैसी लगी आपको ये आज की वीडियो, नीचे कमेंट सेक्शन खुला, कमेंट सेक्शन में जाके ज़रूर बताएं। एंड इस इनिशिएटिव के बारे में क्या सोचते हैं वो भी नीचे कमेंट सेक्शन के बारे में ज़रूर बताएं। एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करें, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि ऐसी वीडियोस शायद ही कोई बंदा आपको दे रहा है पूरे यूट्यूब पे। So guys it's bye from my side, I hope you had a great time watching this video. दुनिया खुशी दे गाइस, आपको भी खुशी महसूस होगी। Keep smiling, God bless, bye.
Subscribe to the channel for good content and press the bell icon so you never miss a video from Born Creator.